Now students, let's start with exercise 4.6 का जो introduction है, वो start करते हैं, हम लोग determinant chapter पर रहे हैं, उसकी 4.6 की जो exercise है, last exercise है, इसके बाद mislenious है, उसका introduction पाट हम लोग start करते हैं, उसका introduction पाट है application of determinant and mattresses, अब हम determinants और mattresses को क्या कहाँ apply करते हैं, उसके बारे में पढ़ेंगे, basically हमाने पढ़ा था कि linear equation में हमारा mattresses और determinants apply होता है, जितने भी हमारे linear equations के through solve होते हैं problems, तो बहुत काम आती हैं ये practical life में, तो उसको application और determinants के through solve करना easy हो जाता है, solution of stuff से पहले हम पढ़ते हैं, जो basic हमने अभी तक पढ़ते हैं, 8th और 9th क्लास में I guess हम लोग में पढ़ा था ये, solution of linear equation, solution of linear equation, दो type के solution होते है consistent and inconsistent, हम जो भी linear equation का solution निकालते हैं, वो या तो consistent आता है या inconsistent, what is consistent, consistent या तो उसका unique solution होता है, या फिर many solution होता है, unique solution मतलब सिर्फ एक solution जो की उस linear equation को solve करता है, सिर्फ एक ही solution होता है, और many solution या उसके बहुत सारे solutions होते हैं, वो आता है आपका many solutions में, consistent में, inconsistent जिसका कोई solution ही न नहीं होता है वो आता है इंकंसिस्टमेंट में तो यह लीनियर इस exercise में हम अभी सिर्फ यूनीक solution के बारे में पढ़ेंगे here we will discuss only the unique solution हम जो हम इस पर चाप्टर में सिर्फ यूनीक solution के बारे में ही पढ़ रहे हैं अब कैसे पढ़ना है उसको कैसे हम लोग सबसे पहले मैंने आपको बता रखा इसको अपन मैट्रिक्स मेथड बोलते हैं इस मेथर जो हम फालो करेंगे उसको मैट्रिक्स मेथड बोलते हैं जैसे यह एक तीन एक्क्वेशन लिखी हुई मैंने a1 x1 b1 y c1 z d1 a2 x b2 y c2 z d2 a3 x b3 y c3 z d3 यह तीन इक्वेशन लिखी हैं इसको मैंने सबसे पहले मैट्रिक्स फॉर्म में लिख दिया यानि जो मेरे इनके बनाई मेरी x y और z की x y z क्योंकि यह a1 b1 और c1 है अगर मैं इसको multiply करती हूँ a1 x plus b1 y plus c1 z fine वापस मेरी यही बन जाएगी a2 x b2 y c2 z a3 x b3 y c3 z तो मेरी वापस यही equation बन जाएगी तो इसको मैंने अलग से separator के लिख दिया और d1 d2 d3 यह मैंने इधर से इसको अगर मैं as in equation form अगर लिखती हूँ तो कैसे आएगा मेरा a x is equals to b यह मेरा यह form बनेगी क्योंकि मैंने बताया भी a को मैं x से multiply करूंगी और इधर d लिखती हूँ यह b लिखा है मैंने इसको sorry तो इधर अगर मैं b लिखती हूँ तो मेरी यही form बनेगी जो मेरी equations है इस form में लिखने से इस equation का कहीं कुछ change नहीं होता है अब मुझे सबसे पहले check करना पड़ेगा इस form में लिखने के बाद मुझे check करना पड़ेगा मेरा जो a है वो मेरी singular matrix है या non-singular matrix है इसका मतलब क्या कि मेरे को उसका determinant निकाल कर देखना पड़ेगा और अगर वो 0 आ रहा है तो वो singular matrix है अगर वो 0 नहीं आ रहा है तो वो non-singular matrix है तो अगर वो non-singular matrix है तो ही हम उसका a इस method से इस procedure से solve कर सकेंगे तो देखो अगर जैसे a x is equal सबसे पहले मैं चेक कर लिया है कि a मेरी non-singular matrix थी ठीक है फिर मैंने लिखा a x is equal to b फाइन इसके बाद मैंने क्या a inverse का multiply किया pre multiply या नहीं आगे की side दोनों का मैंने a inverse का दोनों side multiply किया तो ये तो मेरा बन गया i और ये मेरा बन गया a inverse b ठीक है तो अब मेरी x i into x तो x ही रहेगा तो x is equal to a inverse b आ गया अब ये जो a inverse आया है ये ही मेरा जो इसका solution होगा वो इस type से solve होगा x y z की value जो आएगी वो a inverse निकालोगे और उसको b से multiply करोगे तो तुमार को x y z की value जा जाजेंगी तो ये जो a inverse है हमेशा मैंने जब inverse निकालना सिखाय तो बताता कि inverse हमेशा एक unique solution होता है मतलग किसी भी matrix का जो inverse अगर present होता है अगर exist करता है तो वो सिर्फ एक ही होगा and that will be unique इसलिए हम लोग ये unique solution वाले questions कर रहे हैं here it provides a unique solution as inverse of the matrix is always unique अब हम लोग देखते हैं कि जब मेरा a singular matrix है यानि मेरा determinant of a 0 है पहले तो non singular के लिए आप a x equals to b करके निकाल सकते हैं और x is equals to a inverse b ऐसे करके निकाल सकते हैं लेकिन जब हमारा ये inverse singular matrix है तब क्या करेंगे तब a determinant मेरा क्या हो जाएगा 0 इसके दो तरीके हैं to calculate सबसे पहले adjoint of a into b निकाल के दिखेंगे हम सबसे पहले adjoint of a निकालेंगे उसको b से multiply करेंगे अगर ये will not be equal to 0 अगर ये 0 नहीं आता है तो वो no solution कहलाता है यानि inconsistent कहलाता है और अगर ये 0 आ जाता है adjoint of a into b अगर मेरा 0 आ जाता है तो वो it can be consistent और इसमें 2 option होते है consistent भी हो सकता है consistent नहीं भी हो सकता है होगा तो बहुत सारे solution होंगे और consistent नहीं हुआ तो no solution हुआ चीक है तो ये बचे वे दो cases थे जो consistent और non-consider ये फिलहाल at present आपके इस book में course में नहीं है अभी हम लोग सिर्फ unique solution ही पढ़ेंगे अब एक example लेके चलते है example 27 है NCRT book का वो बोल रहा है 2x plus 5y equals to 1 और 3x plus 2y equals to 7 ये मुझे एक linear equation दे रखी है इस linear equation को मुझे solve करना है through determinant matrix form matrix determinant form से solve करना तो सबसे पहले मैंने जो coefficients है 2, 3, 5, 2 इनको मैंने एक matrix form लिग दिया A फिर मैंने एक x लिया जो x और y के जो variables हैं वो लिखे और इधर जो right hand side में equals to के right hand side में है 1 और 7 वो मैंने B form में लिख दिया ठीक है तो अभी मैंने क्या निकालना बताया था सबसे first step है to calculate the determinant determinant calculate करेके देखूंगी कि non singular matrix है that will be 4 minus 15 that will be minus 11 और it is not equals to 0 इसका मतलब ये एक non singular matrix है तो इसका एक unique solution present है इसका मतलब इसका inverse निकल सकता है तो अब मैं A inverse निकाल के देखती हूँ क्योंकि मेरा जो formula यूज करना है वो है x is equals to A inverse B तो सबसे पहले मैं A inverse निकालूंगी determinant क्या है मेरा minus 1 upon 11 और इसके मुझे यहाँ पे क्या लिखने है co-factors 2 और 2 तो interchange करूंगी तो यह ही आएगा और यहाँ minus 5 और यहाँ पे minus 3 चीक है तो इस co-factors निकाल के transpose भी कर दिया मैंने तो यह joint of A निकल गया मेरा तो joint of A upon minus 11 तो यह मेरा आगया A inverse अब मेरा formula क्या था x is equals to A inverse B यह अभी मैंने पीछे just बताया तो मैं यहाँ पे लिख देती हूं 1 upon 11 2 minus 5 minus 3 और 2 यह और मेरा B क्या है 1 or 7 जो मैंने यहाँ लिखा था B और 1 और 7 वो मैंने यहाँ लिख दिया अब बस इसको multiply कर दो तो यह आ जाएगा x जो है मेरा वो क्या है x और y है यह वारी determinant sorry अपन नहीं आएगा x और y मेरा determinant है यह x इसको मैं असे सही से लिख देती हूं x और y ठीक है और इधर क्या आएगा minus 1 upon 11 इसको multiply करके लिखते हैं अपन तो यह आएगा 2 35 33 minus of 33 3 minus 3 and 14 minus 3 minus 3 and 3 14 minus of 3 and 1 and 14 11 ठीक है तो यह आया plus 11 यह आगया मेरा solution इसका next अब मैं 11 का इसके अंदर divide कर देती हूं तो x और y मैट्रिस फॉर्म आगया यह minus 11 बने अंदर दोनों जगर divide कर देती है तो यह हो जाएगा 33 by 11 will be 3 and 11 by 11 will be minus 1 तो यह x और y के मेरे solution आ गए तो x is equals to 3 और y equals to minus 1 मेरे solution आ गए इसके थूँ ठीक है तो यह linear equation को solve करने का तरीका है x और y निकालने का through matrix form ठीक है तो हमने इसको matrix और determinant को दोनों को use करके हमने यह a inverse निकालके फिर उसको a inverse b से multiply किया और x और y की value निकाली now let's take another example example 28 लिया है इसको भी उसने बोल रखा है solve the following equation by matrix method यह तीन equations दे रखी है इस equation के coefficients को मैंने यहाँ पर a matrix form में लिख दिया 3-23 2-1-1 4-3-2 यह मैंने ऐसे लिख दिया x, y, z मेरे x वाली matrix बन गई और 8, 1, 4 मेरी b वाली matrix बन गई अब सबसे पहले वो ही चीज़ a determinant check करेंगे हम इसका 3 से first row से इसको open करने की कोशिश करते है 1, 2, 3 ठीक है तो यह आ जाएगा 2-3 ठीक है plus 2 लिखा क्योंके minus minus plus हो जाएगा यह गया to 2s of 4 and plus का 4 फिर आएगा यहाँ पर plus 3 and it will be 6 minus 6 and minus 4 तो इसको अगर solve करेंगे हम अगर तो यह आएगा 1, 3 minus का 3 plus 2 8 to 16 and minus of 10, 30 fine, तो इसका answer आएगा minus of 17 ठीक है तो यह equals to 0 नहीं है तो इसका A inverse मौझूद होगा तो A inverse निकालेंगे सबसे पहले A inverse निकालने के लिए adjoint of A निकालना पड़ेगा adjoint of A इसके co-factors होंगे 3 के co-factors निकालते हम 2 2 and यह आएगा ना 2 minus 3, 1 ठीक है यह आया 1 तो यह minus का ही रहेगा इसका sign change नहीं होगा then 1 और adjoint पहले उसके लिए adjoint के लिए co-factors निकालने पड़ेंगे तो हम इसके co-factors निकाल देते हैं फिर transpose करते हैं तो minus 1 यह मैं निकाल रही हूँ co-factor ठीक है ताक कि क्या होगा कि हमें इसको transpose करने में problem नहीं आएगी it will be minus 8 then minus 10 minus 5 minus 6 1 and minus 1 9 और 7 यह मैंने calculate करके रख रखा था तो मैंने इसको directly लिख दिया अब मैं लिखूंगी इसका adjoint of A so that transpose हो जाएगा minus 1 minus 8 minus 10 minus 5 minus 6 1 minus 1 9 और 7 यह इसका आया adjoint of A ठीक है अब बस इसको A inverse निकाल देते हैं A inverse में आजाएगा determinant आएगा 1 upon minus 17 minus 1 minus 8 minus 10 minus 5 minus 6 1 minus 9 और 7 बस अब इसको क्या करना x is equals to A inverse B तो अब यह inverse लिखो यहाँ पर minus 1 minus 8 minus 10 minus 5 minus 6 1 minus 1 9 7 ठीक है यह inverse लिखा और B मेरी value क्या है 814 और इसको अब इससे multiply करके इसको solve करके आपके यह आ जाएंगे x, y, and z यह तीन coefficients जो है इसको इन दुनों को multiply करके यह x, y, z आपके calculate हो जाएंगे तो यह question को आप इसके आगे carry करके खुद सो solve करिएगा x, y, and z की values निकालिएगा इनको simple matrix form में multiply करना है और फिर 17 का अंदर divide कर दीजेगा तो इसका answer easily आ जाएगा Now let's start with example 29 example 29 बोल रहा है the sum of 3 numbers is 6 तो उसमें अब equations हम को बनानी है sum of 3 numbers और यह 6 इसका मतलब x plus y plus z is equal to 6 तीन number है let 3 numbers भी x, y, z यानि first number भी x second number भी y third number भी z तो x plus y plus z is equal to if we multiply third number by 3 अगर हम and add second number to it हम third number को यानि 3 z को हम लोग 3 को z से multiply कर रहे है और उसमें second number add कर रहे है तो we get 11 हमें क्या मिलता है 11 by adding first and the third number we get double of the second number by getting first by adding first and the third number यानि x plus z we get double of the second number double of the second number ठीक है तो यह 3 equation उसने बोल रहे है represent it algebraically and find the numbers by using matrix method तो हमें 3 equation हमारी मिल गई that is x plus y यानि the sum of 3 number is 6 if we multiply the third number third number है यह and add the second number यानि यह we get 11 and if we add first and the second number sorry first and the third number we get twice of the second number ठीक है यह इसने तीन equation बगा थी अब मैं इसको arrange कर देती हूँ properly यानि x plus y plus z is equal to 6 इसमें y पहले लिख देती हूँ x की turn तो है ही नहीं 3z is equal to 11 और इसको मैं इदर shift कर देती हूँ x minus 2y plus z equals to 0 क्योंके मुझे इसको matrix form में लिखना है तो इसको x y z को arrange करना ही पड़ेगा अब मैं A matrix बनाती हूँ 1, 1, 1, 0, 1, 3, 1, minus 2, and 1 यह मेरी A matrix बनी x is equal to x, y, z and B एक matrix बनेगी 6, 11, and 0 ठीक है तो यह तीनों matrix मैंने बना दी अब सबसे फ़हले check कर लेते हैं A determinant इसका A determinant कितना है 1 and 6 1, plus 6, minus इससे खोल दें तो 0 0 हो जाएगा यह तो 1 से खोलेंगे तो ठीक है इसको तो second इस column से खोल देते हैं तो यह 0 हो जाएगा next वाला इस 1 से मैं खोल रहे हूँ 3, minus 1 तो यह मेरा आया 7, plus 2, that is 9 which is not equals to 0 ठीक है? अब हम लोग find करते है adjoint of A सबसे पहले adjoint of A निकालना उसके लिए adjoint of A निकालने के लिए पहले cofactor निकालने पड़ेंगे तो मैं directly cofactor इसी form में लिख देती हूँ A, double 1 का cofactor मेरा कितना है था? 7 इसका cofactor तो मेरा minus 3 1 and minus 2 1 and minus 2 यानि minus 3 इसका आएगा 3 and minus 1, 2 ठीक है? तो इसका आएगा minus 3 then इसका आएगा minus 1, 3 और 1 ये आगए इसके मेरे cofactor आगए अब मैं इसका adjoint निकाल देती हूँ इसको transpose करके 7, 3, minus 1 minus 3, 0, 3 और 2, minus 3, 1 ये आगए इसका adjoint of A ठीक है? अब A inverse निकाल देते हैं 1 upon 9 7, 3, minus 1 3, 0, 3 2, minus 3, 1 ये आगए A inverse ठीक है? ये आया मेरा A inverse 1 upon 9 लिखा जो determinant था वो और मेरा adjoint of A ये लिदिया उसके बाद मैं निकालूँगी x is equals to A inverse B ठीक है? तो A inverse मैंने लिखा 7 minus 3, 2 3, 0, minus 3, minus 1 3 and 1 ठीक है? और B की जो मेरी value थी वो मैंने लिखी 6, 11 और 0 अब इसको और इसको multiply करके मैं solve करती हूँ तो ये मेरा x, y, z आ जाएगी ठीक है? ये x, y, z आ गई अब ये आया 1 by 9 इसको मैं multiply करती हूँ 42, 42 minus 33, 0 इदर आएगा 18 plus 0 plus 0 ओके? minus 6 plus 33 3 plus 0 fine ये multiply करने पर आया तो x, y, z मेरा क्या आएगा? 1 by 9 9 minus 33, 42, 18 and 6, 27 ठीक है? अब ये divide हो सकता है अंदर तो x, y, z जो मेरी आएगी वो divide होने के बाद आएगी 1, 2 and 3 यानि मेरी x की value i1, y की value i2, z की value i3 तो ऐसे इस type से आप linear equation को solve कर सकते हैं through determinant and matrix method जिसको आप बोल सकते हो तो इसे आपकी exercise 4.6 easily solve हो जाएगी तो इसको आप फटा-फट पहले सारे example solve करिए ताकि अपने concept clear कर हो जाएगे उसके बाद अपने exercise स्टार्ट करके exercise complete करिएगा Thank you